नमस्कार, स्वागत है आपका MP Tak पर। मैं हूं रवीश पाल सिंह। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल से सांसद साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर को फोन कर जान से मारने की धमकी देने वाले शख्स को आखिरकार साइबर क्राइम पुलिस ने दबोच लिया है। आपको बता दें कि 18 जून को बीती जो जून का महीना गया उसकी 18 और 17-18 तारीख की दरमियानी रात एक शख्स ने भोपाल से सांसद साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर को व्हाट्सएप कॉल किया था और उन्हें धमकी दी थी कि उनकी जान को खतरा है, इसलिए उन्हें वो पहले ही जानकारी दे रहा है। फोन करने वाले शख्स ने खुद को इकबाल कासकर का आदमी बताया था और फोन पे जब उसकी प्रज्ञा सिंह ठाकुर से बात हो रही थी तो इस दौरान साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने भी उसकी बातों का उसे जो है मुंह तोड़ जवाब दिया था। इस पूरी घटना का एक वीडियो कॉल जो है वो वायरल हुआ था, क्योंकि कॉल व्हाट्सएप पे था, उसकी रिकॉर्डिंग नहीं हो सकती थी। तो सांसद साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर का जो स्टाफ है उसने इस पूरे घटनाक्रम की वीडियो रिकॉर्डिंग की थी। वीडियो रिकॉर्डिंग के बाद उसी रात ये मामला जो है भोपाल के टीटी नगर थाने में ले जाया गया। वहां पे एफआईआर दर्ज की गई और क्योंकि मामला बेहद ज्यादा संवेदनशील था तो मामले की तुरंत ही जांच जो है वो साइबर क्राइम ब्रांच को सौंप दी गई। साइबर पुलिस तब से इस पूरे मामले की तफ्तीश कर रही थी और तफ्तीश के दौरान ही नजीर नाम के एक शख्स को फिलहाल क्राइम साइबर क्राइम ने गिरफ्तार कर लिया है। उसे भोपाल लाया गया है, भोपाल में उससे पूछताछ चल रही है। इससे ज्यादा अभी फिलहाल साइबर क्राइम ब्रांच ने इस मामले में पूरा कुछ खुलासा नहीं किया। उनका कहना है कि एक बार जब शख्स से पूछताछ हो जाएगी तो इस पूरी घटना के पीछे का जो मोटिव है वो पता चल सकेगा। कहां से इस शख्स को गिरफ्तार किया गया है ये अभी साइबर क्राइम ने नहीं बताया है। पूछताछ के बाद ये तमाम बातें सामने रख दी जाएगी। लेकिन जिस तरीके से ये पूरा मामला सामने आया था, ये दूसरी मर्तबा ऐसा है जब साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर के साथ फोन पर इस तरीके की घटनाक्रम के मामले में किसी की गिरफ्तारी हुई हो। इससे पहले भी दो लोगों ने साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर को व्हाट्सएप कॉल कर अश्लील वीडियो बनाने की कोशिश की थी, लेकिन वो मामले का, क्योंकि साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने जैसी उस वीडियो कॉल को देखा था तो उन्होंने फोन बंद कर दिया था। उस मामले की शिकायत हुई थी, राजस्थान से दो लोगों को इसमें गिरफ्तार किया गया था। इस मामले में भी एक शख्स अब गिरफ्तार हो गया है। आपको बताएं कि ये पहली मर्तबा नहीं है जब सांसद साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर को जान से मारने की धमकी मिली हो। इससे पहले भी उन्हें कई बार फोन पर और मैसेज के जरिए जान से मारने की धमकी दी जा चुकी है। साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर जब भोपाल के रिवेरा टाउन इलाके में रहती थी तो देर रात उनके घर पर, जब वो सांसद बनी ही थी, वो एक शख्स ने उनके घर पर एक संदिग्ध पैकेट भेजा था। उस समय भी इस पर काफी बवाल हुआ था, काफी विवाद खड़ा हुआ था। इस मामले में भी पुलिस ने कुछ लोगों को गिरफ्तार किया था। कुल मिलाकर के देखना अब यह है कि जिस शख्स ने साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर को फोन कर जान से मारने की धमकी दी थी, आखिरकार उसके मकसद क्या था।